करमचारियों की हाजरी हो या वेतन हाफ डे हो या नाइट ड्योटी सब का रखो पूरा हिसाब पूरे स्टाफ को मैनेज करो एक साथ एक ही एप पर डाउनलोड पगार खाता लगाने के लिए राज बीजेपी की कद्दावर्ट नेताओं को सामने आना पड़ा तरसल इन चर्चाओं की शुरुआत बोपाल में बीजेपी महासरचिफ कैलाश बजेवर्गी की महजुद्गी से हुई कैलाश बजेवर्गी बोपाल में कैम कर पार्टी के अलग-अलग नेताओं से मिले तो आरसेस और संग्टन की बढ़े नेता भी भूपाल में जम्मे थे और अलग-अलग नेताओं से मिल रहे थे इन बैटकों पर पार्टी की तरफ से कोई सफाई नहीं आए थी लेकिन कैयासों के दौर शुरू हो गए थे कैया एंपी में नेत्रत परिवर्टन होने वाला है लेकिन अब खुद कैलाश बजेवर्गी की सफाई आई है और नेत्रत परिवर्टन को उन्हें खारिच किया है कि अभी मीडिया कुछ भी कहानी बना दे बागी जो मैं देख रहा हूं जो पढ़ रहा है उसमें कुई दम नहीं है सब भकवास है यह सामानी मेल मुलाकात है आजकल कोवीड में लोगों के पास काम भी काम है तो कम सिक्वा अपने व्यक्ति का संबधी मधूर कर रहा है और उसको राजनेती ग्रंग देना में नहीं मानता कोई बहुत सब नित्रत परिवर्तन की बात की जा रही है बिलकुल नहीं शिवराज जी के नित्रत परिवर्तन की बात की बिल्कुल नहीं शिवराज के नित्रत परिवर्तन के कयासों को बे बुनियाद बताया है नित्रत मिश्रा की माने तो राज में शिवराज के नित्रत मसरकार इसी योगिता की आवश्यक्ता नहीं होती है और इसलिए ये जो फैक नियूज है जो भ्रामक और असत्य समाचार हैं मेरी प्रात्ना इंपर ध्यान न दे है भारती अंता पार्टी पूरी तरह से शिवराज सिंग जी और बीडी शर्मा जी के नितत्तु में एक है संगठित है मानी शिवराज सिंग जी मुख्यमंत्री थे मानी शिवराज सिंग जी मुख्यमंत्री हैं मानी शिवराज सिंग जी मुख्यमंत्री रहेंगे इसलिए इस तरह की अटकले कम से कम बाट से फेस्बुक इसको आधार न बनाए समाचार का ऐसा कुछ भी ने झाल झाल